नमस्कार स्वागते आप सभी का फिर एक बार आपके अपने चैनल वुटफेस में आज इस वीडियो में फिर से एक बार वाल मोल्डिंग के बारे में बात करेंगे और दिखाएंगे इसका अपग्रेड़ेड वर्जन जो की यूरो परतिक की तरफ से आया है और उसमें काफी सारे नए डिजाइन्स भी एड किये गए हैं तो चलिए चैनल पर अगर पहले पहले बार आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा इस तरीके के वीडियो आपको हमारे चैनल पर सबसे पहले मिलेंगे तो यह है यूरो परतिक का वेन स्कॉर्ट का फोल्डर 2022 का कल अगर अगर आप लोगों को देखना हो तो किरतिन अगर आ सकते हैं और किरतिन अगर में सुभनेन पैनल प्रोड़क्ट है जो कि यूरो परतिक के डिस्टिबूटर है आपको यहां से यूरो परतिक के प्रोड़क्स भी मिल जाएंगे और इस तरीके के आप लाइव डिस्पले भी देख सकते हैं और विवक की बहुत सारी चीज़े आपको यहां से मिल जाएगी अभी हम ये वीडियो वहीं पर सूट कर रहे हैं तो इसलिए मुझे अच्छा लगा तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी दिखाना चाहिए वैसे इसमें जो वैनिस कोट के आलावा जैसे चार को लूवर स्पैनल है उसको भी एड किया गया है इस डिजाइन में और साथ में अलबेस्टा स्टोन का भी इसमें डिजाइनिंग की गई है तो काफी खुबसूरत लग रहा होगा आप लोग जरूर कमेंड में बताइएगा किस तरीके से आप इसको देखते हैं और कैसा आप लोगों को लगा बाकी यह जो वैनिसकोड जो प्रोडक्ट है जिसको वाल मोल्डिंग भी मार्केट में कहते हैं इसमें काफी सारे कलर्स आपको मिल जाते हैं और मार्केट में बहुत ही लोगों के द्वारा पसंद किया जा रहा है तो कि यह आपका एक सिंपल वॉल को भी ना एक बहुत ही अच्छा एक लुक देता है और यह मैंने लाइक पास करके आप लोगों को दिखा दिया है ताकि अलबेस्टर का जो लुक आए वो भी आपको देखने को मिल जाए बाकि अलबेस्टर के बारे में किसी और वीडियो में डिसकस करेंगे और दिखाएंगे आप लोगों को लेकिन ये वीडियो में सिर्फ और शिर्फ आपको इस तरीके के moldings आपको देखने को मिलेंगे अब ये में if that आप को दिखाऊंगे जिसमें सारे designs आपको दिखाने वाला हूं उसमें कितने colors हाते वो भी बताने वाला हूं और लाश्ट में आप देखैंगे कि और भी बहुत सारे applications साब को मिलेंगे तो ये कुछ इस तरीके का folders है जिसमें आपको first page पे आपको white color के बहुत सारे range आपको देखने को मिल जाते हैं white color में इसको directly wall पे भी use कर सकते हैं या interior में आप जहां भी use करना चाहें अगर आप चाहें तो इसके उपर paint वगरा भी कर सकते हैं कि जो wooden है इसमें metallic range आपको मिल जाती है इसके अलावा जैसे कि कुछ texture में भी मिल जाता है marble colors में मिल जाते हैं इसके अलावा company ने lowers के भी pattern इसमें add किये हुए है और charcoal seeds भी add की है इसमें इसमें जो है आपका लगभग 22 mm की thickness से लेके लगभग लगभग 50 mm तक की thickness में आपको मिलता है तो अलग-अलग size में अलग-अलग thickness में ये product available है बाकि जो length है इसकी वो है आपको सिर्फ 8 foot की मिलने वाली है बाकि ये जो product है जैसे कि charcoal और PVC से बना हुआ है तो ये waterproof है, termite proof है, border proof है इसको आप अपने interior में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं जैसे कि ceiling, wall paneling, doors पे बहुत अच्छे से यूज़ किया जाता है इसको चाहे आप bed की bag पे यूज़ कर सकते हैं इसका वीडियो मैंने पहले भी डाला हुआ था लेकिन उसमें जो है और इसमें बहुत फर्क है लगबग 39 जो new designs इसमें कमपनी ने add किये हैं और ये एक ऐसा product है, market में इसलिए इसको पसंद किया जाता है एक तो ये low cost में आता है, अब low cost का means जैसे कि आप किसी भी बड़ी अगर wall की बात करें तो वो लगबग आपका 10 by 10 foot में आपको लगबग 100 square feet का पूरा material लगाना पड़ता है लेकिन ये ऐसा product है कि आप length wise length में आप किसी भी wall को आप जैसे कि framework में create कर सकते हैं, काफी खुबचूरत निकल गया था, white अगर wall है तो आप contrast में भी आप जैसे grey या metallic जो भी colors हैं इसमें, वो आप यूज कर सकते नहीं तो white के उपर white color भी बहुत प्यारा लगता है और ये जो product है इसमें आपको जो range मिलती है वो लगभग 4.500 रुपए से start हो जाता है per length 8 foot की और उसके अलावा लगभग 15-1600 रुपए तक की इसमें range जाती है आप जिस हिसाब की थिकने साप लेंगे इसमें कुछ ऐसे भी designs हैं जो कि आप skating में भी यूज कर सकते हैं जैसे क बाकि ये जो application है company के तरफ से ये भी आप देख सकते हैं बाकि और भी मैं आपको applications दिखा देता हूँ इस तरीके को कुछ dots में आप बहुत अच्छे से use कर सकते हैं इसको जो लगाने का जो तरीका है वो भी बिल्कुल simple है बहुत लोग पूछेंगे कि direct कैसे लगाएं तो headless nail अगरा का यूज कर सकते हैं अगर white color में लेते हैं बाकि उसको pasting तो करना ही है अगर direct wall पे लगाते हैं तो आपको थोड़ा सा headless nail अगरा का यूज कर सकते हैं screw का भी कर सकते हैं लेकिन जहां पे screw लगाएंगे तो वहां पर फिर वो थोड़ी सी पुट्टी वगरा भरके उसके बाद color की touching देनी पड़े की ताकि वो screw अगरा दिखे न बाकि अगर कोई base देना चाहते है जैसे कोई furniture water of almira doors उसके उपर लगाना है तो फिर वो easily मतलब की paste हो जाएगा और कहीं कहीं आप headless nail से support दे सकते हैं बाकि अगर इस product को आप देखना चाहते हैं दिली में तो दिली का मैं subnan panel जो मैंने बताया आपको वहां का address और location में आपको description में दे दूँगा comment box में दे दूँगा तो वहां से आप जाके वहां visit कर सकते हैं और वहां पे आपको euro परतिक के सारी range आपको देखने को मिल जाती ही क्योंकि यह North India के distributor भी है तो काफी अच्छी rate में काफी अच्छी range आपको यहां पे देखने को मिल जाएगी बाकी अगर कि नहीं को भी अगर कोई कहीं भी किसी area से अगर आपको मंगाना है यह product तो आप हमें direct contact कर सकते हैं मैं आपको number दे दूँगा description में तो यह product हम आपको transport के through भी आपको provide करा सकते हैं चाहे वो all over India में कहीं भी कोई भी area हो तो वहां पे हम आपको यह material provide करा सकते हैं बाकी जो यूरो परतिक है तो यह ऐसी company है काफी सारे production में आते हैं तो सारी वीडियो आपको हमारे channel पर मिलने वाली है और बहुत सारे videos पहले से ही upload है तो उसको भी आप जाके देख सकते हैं बाकी हमारे channel के साथ बने रही है तो काफी सारे नए-नए products जो plywood lines से हैं या interior lines से ह wall paneling product या ceiling product वो आपको हमारे channel पर हमेशा देखना मिलती रहेगा तो उम्मीद करता हूँ यह video पसंद आया होगा आपको वीडियो को like channel को subscribe जरूर करें फिर किसी next video मिलेंगे तब